कर दो नमस्कार मैं हूं आकांशा सिंग दस्टा नियूज में आपका स्वागत करते हूं आए देखते हैं आची खास करते हैं देशाचे सहुरक्षिन मंत्री मानला श्री राध सिंग साहबन से आगमन जादेलाए सरवान निताय दंतंच स्वागत कराईचा आए भारात माता की बारात माता की अन्ना भाव साथे यन्ना ही पुश्वारम करना रख कुले विद्या थाकुर से विनधि करता हूं की उसंप देखर उनका स्वागत करें इस्थानिक नगट से भिका स्रीकला पिल्दे से भी विनंती है कि राजना सिंग जी का स्वागत करेंगे मैं गजानन किर्तिकर जी का भी स्वागत करने के लिए स्रीकला पिल्दे से भिनंती करता हूँ कि गजानन किर्तिकर साब का भी स्वागत करें हमारे बीच में मेडेकर उपस्ती तोंका स्वागत है साधनाताई माननी उपस्ती तोंका भी स्वागत है भारत माता की वंदे हमारे देश के माननिय रक्षामंत्री जी आदर्निय माननिय राजना सिंग जी आज हम सभी को आशिरवाद देने के लिए समर्थन देने के लिए और इस गोरे गाउं की जनता को सम्मान देने के लिए भारतिय जनता पारटी सीव सेना आरपियाई और मित्र पक्ष को सम्मान देने के लिए यहाँ पर आए हैं मैं उनका बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ उनका अभिनंदन करती हूँ और उनका अभार व्यक्त करती हूँ आज जो आशिरवाद मिले आशिरवाद मिला है हम लोगों को मैं माननिय राजनास सिंग जी से विनंदी करती हूँ कि हम सभी को और इस गोरे गाउं की जनता और कारे करताओं को संभोधन करे क्योंकि आज कोई भाषन का आउसर नहीं है यहाँ पर प्रचार और रोडशो होने वाला है इसलिए मैं राजनाज सिंग जी का बहुत बहुत अभिनंदन करती हूँ स्वागत करती हूँ और साथ में हमारे इस गोरे गाउं छेत्र के खासदार आधर्णिय गजानन किर्तिकर सभी करता भाईयों का भी मैं बहुत स्वागत करती हूँ और विनंती करती हूँ कि माननीय रक्षामंत्री जी राजनाजी हम सभी को संभूंदन दे आशिर्वाद दे और संबाहन दे इनी सब्डों के साद अपनी आँखों के सामने जो मैं इतना बड़ा हुजूम देख रहा हूँ मेरा विश्वास पक्का हो गया है किस विधान सवाच्छेत्र की जनता ने अपना मनिया बना लिया है कि विध्या ठाकुर को भारी मतों से विये दिलाकर हमें महरास्त की विधान सवाब में बेजना है आप सभी जानते हैं कि पांच महीने पहले ही लोकसभा का चुनाव हुआ है और लोकसभा के चुनाव में तीन सौ से अधिक सीटों पर इस डेश की जनता ने हमशब को आफसर वाद दिया है इसके पहले पांच वर्सों तक जिस तरीके से नरंदर भाई मोडी के नेतरतों में हमलों ने सरकार चलाई है आपने देखा कि पांच वर्सों तक सरकार चलाने के परिणाम स्वरूपी 2011 के चुराव में इस डेश की जनता ने पुनह नरंदर भाई ने मोडी के नेतरतों में अपना विश्वा सुव्यक्त किया है क्या क्या सरकारों ने काम किया है मैं समझता हूँ कि इस समय यह बतलाने का आउसर नहीं है लेकिन मैं बतलाना चाहता हूँ मोडी जी के नेतरतों में भारत की प्रतिष्ठा अंतर रास्ती जगत में बढ़ी है और आपने हाउडी मोडी का भी ये कारकम देखा होगा हमने पूरे विश्च को यह संदेश दे दिया कि भारत को जी किसी से बात करनी होगी तो घुटनों के बल खड़े होकर बात नहीं करेगा बलकि बराबरी के यह अस्तर पर यह भारत करेगा यह संदेश सारे विश्च को भारत ने दे दिया है भारत भारत अब दुनिया के कमज़ोर देशों में नहीं गिना जाता है बलकि भारत अब दुनिया के ताकतवर देशों में गिना जाता है आपने देखा होगा कि अभी कुशी दिनों पहले पांच छे दिनों पहले वहां से राफेल लेकर आया हूँ बेहनों बाईयो और मैं आपको बतला देना चाहता हूँ कि राफेल के अंदर वह ताकत है जो की सुपर सोनी की स्पीड से चलती है यानि धुनी की गती से भी इसकी तेज रफ्तार हुआ करती है ठिकानों का तफाया करने की ज़रुवत नपड़ती बलकि भारत की धर्ती से ही हम राफेल के मात धंचे आतंक बाड़ी ठिकानों का तफाया कर सकते थे यह कूबत हमारे राफेल के अंदर है और जिस सुपर सोनी की स्पीड से हमारा राफेल आगे बढ़ेगा बहनों भारियों मैं समझता हूँ उसी सुपर सोनी की स्पीड से कांग्रस समय लीचे जा रही है लगातार कांग्रस का ग्राफ यह है इसमें गिरता जा रहा है आज क्या उसर पर ज़्यादा कुछ न कहते हुए मैं आप सभी लोगों से अपील करना चाहता हूँ कुछी समय बचा हुआ है इसलिए पूरी ताकत लगाकर हमें घर घर तक जाना है और हमारी सरकारों ने जो भी काम किया है चाहे हमारी केंदर की सरकारों अत्वाफद नवीश जी के नेत्रत में यहां पर महारास्ट के हमारी सरकारों भाजपा शूशेना की यूती भाजपा शूशेना और आर्पि आई की यूती कि जिस प्रकार की सरकार चली है केबल उसकी प्रतिष्ठा महारास्ट में ही नहीं बढ़ी है बलकि मैं कह सकता हूँ सारे हिंदुस्तान में बढ़ी है और यहां के मुक्षमंत्री देवेंदर फड़नवीशी के बारे में मैं कहना चाहता हूँ कोई यह कह सकता है कि फड़नवीशी ने यह काम किया यह कर दिया होता तो और ज़्यादा अच्छा होता फड़नवीशी के किसी नीतियों पर लेकर कोई विवात खड़ा कर सकता है लेकिन मैं दावे के साथ कहना चाहता हूँ कि कोई भी कोई भी ब्यक्तिस देश का हो फड़नवीशी के उपर उंगली उठा कर यह नहीं कह सकता है कुनके दामन पर कहीं भी कोई वरस्टा चार की दाग लगी हुई हो इस प्रकार का एक प्रभावी नेत्र तो देने का काम देवंदर फड़नवीश ने किया है भारी मतों से विद्या ठाकूर को जिता कर आप महारास्ट की विधाम सभा में बेढ़ें और साथ ही महारास्ट में दो तिहाई बहुमत से भाजबाश शूशेना और आर्पियाई के यूति की सरकार बनाएं यही अपील करते हुए आप सब को अपनी हारदिक्षिप कामनाएं देटे हुए अपना निवेदन समाप्त करता हूँ अपना निवेदन समाप्त करते हुए